नमस्कार दोस्तों, आज हमारे वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे एक विशेष प्रकार का वायरल डिजीज़ जो बकरियों में होती है और छोटे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है, जिसका नाम है कैप्राइन आर्थराइटिस एनसेफेलाइटिस यानी सी ए ई। इस बीमारी में क्या होता है साथियों कि जो ही ये वायरस बच्चे के शरीर में घुसता है, धीरे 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 इफेक्ट करना शुरू करता है और घुटनों में सूजन आ जाती है, बच्चा कमज़ोर होता जाता है। ये हालांकि ये बड़ों में भी होती है बीमारी, जिसके बारे में हमने अलग वीडियो में जानकारी दी है, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है आप देख लेना। विशेष तौर से इस वीडियो में छोटे बच्चों का इलाज आपको बता रहे हैं। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि वायरल डिजीज़ का कोई खास इलाज तो नहीं होता, लेकिन हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करेंगे, यानी लक्षणों के आधार पर इसका इलाज करेंगे तो बच्चा धीरे धीरे करके कवर हो जाएगा, उसकी इम्यूनिटी बढ़ाने की चीज़ें देंगे तो कवर हो जाएगा। यहाँ पे एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड यूज़ करना पड़ेगा, जो कि इंट्रामस्कुलर भी लगाया जाएगा तो लोकल भी लगाया जाएगा। लोकल कहाँ पे? जहाँ पे सूजन आ रखी है, जैसे यहाँ पे घुटनों में सूजन आ रखी है तो आधा आधा एम एल इसे घुटनों में लगाया जा सकता है और एक एम एल इसे इंट्रामस्कुलरली लगाया जा सकता है। ये आपके जो पशु चिकित्सक आएंगे वो निर्धारित कर लेंगे कि कितनी डोज लगनी चाहिए। यहाँ पे आधा आधा एम एल घुटनों में लगाया गया है और एक एम एल इंट्रामस्कुलर लगाया गया है। इस प्रक्रिया को लगातार तीन या चार दिन तक करना पड़ेगा, यानी ट्रीटमेंट तीन चार दिन तक रिपीट करेंगे। इसके अलावा इसमें बात आती है एंटीबायोटिक की, तो एंटीबायोटिक इसमें सेफोटैक्सिम यूज़ किया गया है। सेफोटैक्सिम का जो ब्रांड है बायोटेक्स, वो ढाई सौ एम जी यहाँ पे यूज़ किया गया है, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए ढाई सौ एम जी ही सही रहता है। इसे एक बार चेक कर लिया जाएगा, यानी डिजोल्व करके थोड़ा सा लगाया जाएगा। अगर किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होती है, जैसे कि डिजोल्व करने के लिए अंदर वाइल है, डिस्टिल वाटर इसमें डाला, डालने के बाद हम दो एम एल लगा करके चेक कर लेंगे कि बच्चे को किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हुई है, तो बाकी का बचा हुआ तीन चार एम एल जो है वो भी इंट्रामस्कुलरली इंजेक्ट कर देंगे। ये तीन दिन की ट्रीटमेंट है, तो तीन दिन में अक्सर इसमें रिजल्ट मिल जाता है। अगर नहीं मिलता है तो तीन दिन बाद एक दिन छोड़ के एक दिन भी इसे लगाया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पे सिर्फ इंजेक्शन से काम नहीं चलेगा, इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए और शरीर को एनर्जी देने के लिए, क्योंकि शरीर इसमें बहुत ज़्यादा बच्चों का कमज़ोर हो जाता है, तो उसके लिए विशेष प्रकार की सिरप यूज़ की जाती है, जो कि है सार्काफिरोल वेट के नाम से। सार्काफिरोल, ये देखिए आपको दिख रहा है, एक चटनी टाइप आती है ये, तो जिसे चटाया जाता है, अंगुली भर के भी हम बच्चों को चटा सकते हैं। पाँच ग्राम के आसपास पर डे इसे दिया जाता है बच्चों को सुबह और शाम, जिससे जो आयरन की कमी है वो दूर हो जाती है, एनीमिया की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। इसके अलावा इसमें जो अगली सिरप काम में लेनी है वो है फ्रेंड्स न्यूरोकाइंड प्लस वेट। ये जो न्यूरोकाइंड प्लस वेट सिरप है, ये नसों को मजबूती प्रदान करती है और इसमें आप सभी को पता है कि अकड़न बहुत ज़्यादा रहती है और बच्चा कमज़ोर भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो पाँच पाँच एम एल इसे भी सुबह शाम कंटिन्यूसली अगर दिया जाता है तो इससे आराम मिल जाता है। इसके अलावा अगर मान लीजिए स्थिति गंभीर है और दूध नहीं पी रहा है बच्चा, तो मेलोनेक्स प्लेन का जो इंजेक्शन आता है, मेलोनेक्स प्लेन, वो इंजेक्शन भी एक एम एल दिया जा सकता है ताकि उससे दर्द और सूजन कम रहेगी, तो बच्चा आराम से दूध पीता रहेगा।